नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे कि क्या होते हैं सामूहिक विनाश के हथियार यानी weapon of mass destruction WMD। इन हथियारों के अंतर्गत आमतौर पर परमाणु हथियार, रासायनिक हथियार और जैविक हथियार, ये तीन तरह के हथियार आते हैं, यानी nuclear weapons, chemical weapons and biological weapons. तो आइए जानते हैं ये सब क्या होते हैं। तो पहले हम समझते हैं कि परमाणु हथियार यानी Nuclear वेपन्स होते क्या हैं। तो देखिए, Nuclear वेपन्स उस तरह के हथियार होते हैं जिसमें नाभिकीय संलयन यानी Nuclear फ्यूजन या नाभिकीय विखंडन यानी Nuclear फिजन की क्रिया अभिक्रिया होती है या अलग अलग अभिक्रिया हो सकती है अलग अलग हथियारों में। इस प्रक्रिया में जो न्यूक्लियस होता है यानी जो नाभिक होता है उसका विभाजन होता है और फिर वो मल्टीपल विभाजन होता जाता है, जिससे ये हथियार बहुत ज़्यादा खतरनाक बन जाते हैं। इस तरह के हथियारों में यूरेनियम का इस्तेमाल आमतौर पर किया जाता है और ये हथियार बहुत ज़्यादा खतरनाक इसलिए होते हैं कि इनकी कोई विनाश की सीमा ही नहीं है, क्योंकि Nuclear का विभाजन काफ़ी तीव्र गति से होता है, बहुत ज़्यादा होता रहता है। ये हथियार पूरे शहर को, एक क्षेत्र को, आसपास की सभी चीज़ों को खत्म करने में सक्षम है। अभी तक दो बार Nuclear बम का विस्फोट हो चुका है, एक बार नागासाकी में और एक बार हिरोशिमा में। और एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना आवश्यक है कि जो परमाणु हथियार होते हैं उनका प्रभाव न सिर्फ जिस दिन वो उसे फोड़ा जाता है उस दिन, बल्कि उसके बाद के भी कई महीनों, साल और सदियों तक बना रह सकता है। अगर हम इसके कुछ एग्जाम्पल लें तो परमाणु हथियारों का जो उदाहरण है, एग्जाम्पल है, वो है परमाणु बम, hydrogen bomb, neutron bomb, uranium bomb और प्लूटोनियम बम। ये सभी परमाणु हथियारों का एग्जाम्पल हैं। और आज की डेट में अगर हम बात करें तो लगभग दुनिया में 8 ऐसे देश हैं जिनके पास परमाणु हथियार हैं। वो देश हैं अमेरिका, इंग्लैंड, रूस, चीन, फ्रांस, भारत, पाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया। फिर परमाणु हथियार की रोकथाम के लिए क्या उपाय किए गए हैं, थोड़ी सी जानकारी उनकी भी देख लेते हैं। तो देखिए, जब से अमेरिका द्वारा जापान के हिरोशिमा और नागासाकी में परमाणु बम का विस्फोट किया गया था, उसके बाद से ही इसकी लगातार रोकथाम के उपायों पर भी चर्चा हुई। इसके लिए कुछ कानून बनाए गए हैं। तो पहला जो कानून बनाया गया था इसके संबंध में वो था आंशिक परीक्षण प्रतिबंध संधि यानी पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी, जो 1963 में बनाई गई थी। इसी के साथ परमाणु हथियार की रोकथाम के उपाय शुरू किए गए थे। बाद में फिर परमाणु अप्रसार संधि यानी Nuclear नॉन पॉलिफिकेशन ट्रीटी 1968 में बनाई गई। फिर बाद में व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि यानी comprehensive test ban treaty CTBT 1996 में बनाई गई। तो इनके माध्यम से दुनिया में Nuclear हथियारों को ख़त्म करने, कम करने, उनके परीक्षण को रिस्ट्रिक्ट करने, ये सब व्यवस्थाएं की गई। चलिए आगे हम देखते हैं कि रासायनिक हथियार यानी केमिकल वेपन्स क्या होते हैं। तो देखिए, रासायनिक हथियार बेसिकली जैसा नाम से ही है कि जो मानव निर्मित रसायन होते हैं, खतरनाक रसायन होते हैं और जिनका इस्तेमाल लोगों को मारने के लिए किया जाता है। इस तरह के रसायन जब बमों में भर के दुश्मन देश पे या किसी देश में डाल दिए जाते हैं और इन घातक रसायनों के उपयोग से बहुत सारे लोगों को नुकसान होता है, उनके किसी पर्टिकुलर जो शरीर का ऑर्गन है उनमें नुकसान होता है। और इस तरह के जो हथियार हैं, इस तरह के जो केमिकल हैं, वो किसी भी मिसाइल में, आईईडी में, मोटर के माध्यम से दुश्मन देश की सेना, दुश्मन देश के शहर, दुश्मन देश के नागरिकों के ऊपर छोड़े जा सकते हैं। और इनके बाद जो इसमें खतरनाक केमिकल होते हैं वो हवा में फैल जाते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। विशेष तौर पर इंसान के शरीर को बहुत ही गंभीर नुकसान पहुंचाते हैं। और इन नुकसानों में शरीर का जल जाना, पैरालाइज हो जाना, किसी काम पर्टिकुलर अंग का काम करना बंद कर देना। और यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखना आवश्यक है कि इस तरह के जो केमिकल वेपन होते हैं ये मानव, जानवर, पेड़ पौधों को भी भारी मात्रा में नुकसान पहुँचाते हैं। तो कौन कौन से जो केमिकल होते हैं इनका इस्तेमाल किया जाता है Nuclear बम के लिए, Nuclear वेपन के लिए? तो इसमें इस्तेमाल होती है mustard gas, sarin gas, chlorine, hydrogen cyanide और टीयर गैस। इन सभी का इस्तेमाल किया जाता है केमिकल वेपन्स में दुश्मन देश की सेना, दुश्मन देश के नागरिक, दुश्मन देश के शहर के लोगों, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने में। फिर इसे रोकथाम के लिए क्या उपाय किए गए हैं? तो 1997 में केमिकल वेपन के इस्तेमाल को रोकने के लिए एक कानून बना था जिसमें तय हुआ था कि रिहायशी इलाके या आम नागरिकों को नुकसान पहुंचाने के मकसद से ऐसे हथियारों का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। हालांकि जंग में सीमित मात्रा में इनका इस्तेमाल किया जा सकता है, वो स्थिति पर डिपेंड करता है। अब हम देखते हैं कि क्या होते हैं जैविक हथियार यानी बायोलॉजिकल वेपन्स। तो सीधी सीधी भाषा में अगर हम बात करें तो इस तरह के जो हथियार होते हैं वो बेसिकली इसमें वायरस, फंगस, बैक्टीरिया और अन्य जहरीले पदार्थों का इस्तेमाल किया जाता है दुश्मन देश की सेना, दुश्मन देश, उसके नागरिक, शहरों को नष्ट करने के लिए। इस तरह के हथियारों के इस्तेमाल से लोग बहुत ही गंभीर तरीके से बीमार होते हैं, उनकी मौत होती है, बहुत तड़प तड़प कर, बहुत ही तकलीफदायक मौत इससे होती है। इसके अलावा स्थायी रूप से विकलांगता, मानसिक बीमारियां और बहुत सारी चीज़ों के लिए इस तरह के बायोलॉजिकल वेपन्स का इस्तेमाल किया जाता है नागरिकों को नुकसान पहुंचाने के लिए। कुछ एग्जाम्पल अगर हम लें जैविक हथियारों के क्या उदाहरण हैं, तो सबसे अभी अगर लेटेस्ट उदाहरण देखें तो कोरोना वायरस ही है। इसे भी ऐसा कहा जाता है एक तरह से चाइना बायोलॉजिकल वेपन के रूप में ही वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी में डेवलप कर रहा था। तो ये एक थ्योरी है। इसके अलावा ब्लैक डेथ यानी प्लेग वगैरह भी इसके माध्यम से फैलाए जा सकते हैं। और इस तरह के जो हथियार होते हैं उनमें जहरीले वायरस, बैक्टीरिया, फंगस का इस्तेमाल होता है दुश्मन देश की सेना, दुश्मन देश के नागरिक, दुश्मन देश के शहर को, लोगों को बीमार करके मारने के लिए। चीन का कोरोना वायरस इसका सबसे ताज़ा और लेटेस्ट उदाहरण है। ऐसा माना जाता है कि दुनिया में जर्मनी, अमेरिका, रूस, चीन समेत लगभग 17 देश बायोलॉजिकल वेपन्स ऑलरेडी बना चुके हैं। हालांकि ये बात अलग है कि कोई भी देश ये मानता नहीं है कि उसके पास बायोलॉजिकल वेपन्स हैं। फिर बायोलॉजिकल वेपन्स की रोकथाम के लिए 1972 में BWC यानी बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन की स्थापना हुई थी और 26 मार्च 1975 को 22 देशों ने इस पर हस्ताक्षर भी किए थे। आज दुनिया भर में भारत सहित 183 देश BWC यानी बायोलॉजिकल वेपन्स कन्वेंशन के मेंबर हैं और इसकी रोकथाम के उपाय करने की कोशिश करते हैं। तो उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। कृपया चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।